Hello friends, welcome to my channel. Friends, pregnancy के दौरान शरीर में कई तरह के हार्मोनल चेंजेस होते हैं, जिसके कारण शरीर में कई तरह की समस्याएं भी होती हैं। इन्हीं में से एक है पैरों में दर्द या ऐंठन होना। पैरों में दर्द या ऐंठन होना किस बात का संकेत है, चलिए जानते हैं। प्रेगनेंसी में बिना डॉक्टर की सलाह से किसी भी तरह के दर्द से निपटने की दवाओं का सेवन करना बच्चे के लिए खतरनाक हो सकता है। इसीलिए कुछ घरेलू उपायों की मदद से आप पैरों के दर्द से राहत पा सकती हैं। प्रेगनेंसी में पैर में दर्द के कई कारण होते हैं। आमतौर पर महिलाओं को गर्भावस्था की दूसरी या तीसरी तिमाही में पैरों में दर्द होने लगती है और प्रेगनेंसी में ये होना आम बात है। प्रेगनेंसी में वजन बढ़ने, पैरों में सूजन आने, हार्मोनल बदलाव और थकान जैसे कई कारणों से पैरों में दर्द होता है। प्रेगनेंसी में गर्भाशय के बढ़ने के कारण रक्त संचार करने वाली नसों पर दबाव पड़ता है, जिसके कारण पैरों में दर्द होने लगता है। वहीं प्रोजेस्टेरोन हार्मोन आपके पैरों की मांसपेशियों को प्रभावित करता है, जो कि पैर दर्द या पैरों में ऐंठन का कारण बनते हैं। प्रेगनेंसी में पैरों में दर्द की समस्या से निपटने के लिए आप ये घरेलू उपाय कर सकती हैं। शरीर में पानी की कमी से भी पैर दर्द होता है, इसीलिए इस दौरान शरीर को हाइड्रेट रखें और खूब पानी पिएं। पूरे दिन में कम से कम आठ गिलास पानी ज़रूर पिएं। शरीर हाइड्रेट रहने से दर्द की समस्या नहीं होती है। दर्द से छुटकारा पाने के लिए आप गर्म पानी से पैरों की सिकाई कर सकते हैं। गुनगुने पानी में सेंधा नमक डालकर पैरों को उसमें कुछ मिनट के लिए रखें। इससे दर्द के साथ पैरों की सूजन भी कम होगी। वहीं अगर प्रेगनेंसी में कोई कॉम्प्लिकेशन ना हो तो आप थोड़ा फिजिकल वर्क भी कर सकती हैं। इसके लिए थोड़ा-थोड़ा वॉक करें, हल्के-फुल्के काम करें। इससे पैरों में ब्लड सर्कुलेशन होगा और दर्द और सूजन से राहत मिलेगी। पैरों में दर्द से आराम के लिए आप प्रेगनेंसी के दौरान पैरों में किसी से हल्के गुनगुने तेल से मालिश भी करा सकती हैं। इससे भी बहुत ज़्यादा आपको आराम मिल सकता है। पैरों में दर्द और ऐंठन की परेशानी से बचने के लिए आप डाइट में पोटेशियम से भरपूर चीज़ों का सेवन कर सकती हैं। आप केला, एवोकाडो, पके हुए आलू, पालक, लो फैट दूध ले सकती हैं। इससे आपको पैर दर्द और सूजन में बहुत ज़्यादा राहत मिल जाती है। तो ये तो थे पैरों में दर्द और ऐंठन के कारण। क्या इससे प्रेडिक्शन किया जा सकता है? तो कहा जाता है कि पैरों में दर्द और ऐंठन गर्भ में लड़का होने के टाइम पर ही गर्भवती महिलाओं में देखने को मिलते हैं। लेकिन मैंने आपको कारण बताए हैं कि प्रेगनेंसी में ये आम है, सभी गर्भवती महिलाओं में लगभग ये परेशानी देखने को मिलते ही हैं। लेकिन फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी के दौरान अगर ये दर्द असहनीय है या फिर आपको दर्द वाले हिस्से में रेडनेस नज़र आए तो तुरंत ही डॉक्टर से संपर्क करें। और वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। मिलूंगी ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना खास ख्याल रखें। बाय।